कैसे कैसे डिवर्स होता है करनाटक के कलबुर्गी में डाक्टर साइधा अम्रीन एंबीबियस MS गाइनलोजिस्ट हस्बैंड एंबीबियस MD physician हस्बैंड कहता जा मैंने तुम्हें आजाद किया जा मैंने तुम्हें आजाद किया जा मैंने तुम्हें आजाद किया डाक्टर साइंदा अमरीन काजी के पास गई बोले हमारे हस्बन ने ऐसे बोला कि तीन बार बोला जाओ आजाद किया आजाद किया क्या करूं बोले तुम आजाद हो गई जाओ ये इनिफार्म सीवल कोड आएगा ये बंद हो जाएगा इनिफार्म सीवल कोड आएगा तो ग्राउंड साफ डिवर्स फिक्स हो जाएंगे अगर कोड होने पर होना है पागल पन होना है नपुन सकता पर होना है बाजपन पर होना है जो भी ग्राउंड साफ डिवर्स हो का आप दूसरा कोई शब्द मत यूज किया करें मैं आपसे अग्रह कर रहा हूं तो यू सी सी का फाइदा किसको हुआ कैन वह टेडिन तो उनिफॉर्म सिविल कोट आएगा गुजारा भत्ता का अधिकार सबको मिल जाएगा तो हिंदू जैन बहुत सिक्ष में तो पहले मिला तो फाइदा किसको हुआ जोरिए इंटूरिश्टिंग स्टॉरी है कि धियूर्ण सीविल कोट आएगा गोध लेने कद्रया सबको मिल जाएगा तो फाइदा उसको हुआ जिसको बोद लेने कद्र है नहीं बड़ी इंटेस्टिंग स्टोरी है। जब मैंने प्यायल कि बोले साहब हमारे मामा नहीं है और हमारे नाना जी की पास अच्छी खासी प्रॉपर्टी है लेकिन अपनी प्रॉपर्टी हमें दे नहीं सकते उनकी प्रॉपर्टी वक्त पे जा रही है तो कम्सक्म ये कालून आएगा तो मैं अपनी नाना की प्रॉपर्टी ले लूँगा नासर का एक समान अधिकार सबको हो जाएगा वसीयत का एक समान अधिकार सबको हो जाएगा एक पती एक पत्नी का नियम सब पहले लाग हुए है तो फाइदा किसको हुआ है कर्वोर्टेट हिंदुओं को है हलाला बंद हो जाएगा है फाइदा किसको हुआ है मुताह बंद हो जाएगा किसको फाइदा हुआ जोर से बोलिए मिस्यार बंद हो जाएगा किसको फाइदा हुआ अच्छा मुताह मिस्यार क कोड में मुता और मिस्यार 15 दिन के लिए कॉंटेक्ट मेरीज होती है बीस दिन के लिए दो हफ्ते के लिए तीन हफ्ते के लिए चार हफ्ते के वह आरब के से खाते हैं चुकि शादी कुमर 9 साल है तो 10-11 साल की बच्चियों को छाट लेते हो लखनव में कोची में हैदराबाद में ऐसे जगा जगा गरीब माबाब को 10 लाख रुपए दिया उन्हों अपनी बच्ची दे दिया क्या कर लिया मुता मुता मतलब कांटेक्ट बेरिज और उसके बाद वो एक महीने मस्ती करते हैं और प्रिग्नेंट करके छोड़के चले ज करेगा नहिंक है माबाब कितने दिन रखेंगे मस सोच सकते हैं उसका बच्ची का भविश्य क्या होता है यह इनिफॉर्म से लगोड़ाएगा यह मुताह बंद hätte हो गागतश्यार बंद गया चुवा छूत के लिए कानून बना सती प्रथा के लिए कानून बना बाल विवा के लिए कानून बना जो कुरीतियां भारत में आई थी उन सब के लिए कानून बना लेकिन जो कुरीतियां विदेशी विदेशों से आई थी मंगोलों के साथ आई चंगेजों के साथ आई मुगलों के साथ आई उनके लिए कानून नहीं बनाओ जबकि सम्मिधान करेंगे और भारत में एक युनिफॉर्म मैं hem अच्छा आप यह देखो हमको लोग कहते हैं कि नहीं निमत के हिंदू का अब यह बताओ इस प्याइल से हिंदू कोई फाइदा है कि इतनी सारी मैंने प्याइल फाइल कर दिया मैं किसके लिए लड़ रहा हूं कनवर्टेट हिंदू के किसके लड़ रहा हूं कि लेकिन लोग मेरे उपर आरोप लगाते हैं मैं तो हिंदू के लिए लड़ रहा हूं भाई उनकी समस्याएं अगर खतम होगी हाँ एक फाइदा अच्छा जनसंख्या नहीं फाइदा किसको होगा अरे हिंदू तो पहले हम दो हमारे दो कर रहें तो अकर हम दो हमारे दो सबके दो लागू हुआ है तो किसका विकास होगा जोर से वह लिए जरा किसका कुपोसर खतम होगा किसकी बिमारी खतम होगी किसकी गरीवी खतम होगी किसकी भी मो बेरोजगार ही खतम होगी आज आज समझे नहीं है हमारे देखा इंट्रेक्टिव है अश्री जी को बन कर दिया ना आवाद उडारे को भूमी हिंदू के जी आवाद उठाएगा उसको बन कर दिया जाएगा नो को शर्मा हो या अश्री बात मैं आपको बता दू पेट में ना कोई पार सि ना इसाई माँ के पेट में वह ब्रूड होता है 15 mएंचे वह न ब्रूट होता है 5000 जट्वे महीने के बाद उसके अंदर अंस उडु cater होता है कि हिंदू आगे बनेगा या मुसल्मान या पार्सी साही क्योंकि माँ के कान के जरीये सुनना सुरू करता है माँ जो भोजन करती उसका असर उस पर सुरू हो जाता है लेकिन एक्ष्वल में वह हिंदू बनेगा या या कनवर्टेड हिंदू करता हों और मैं रोज अपने बच्चे के को हूँ कि हनवान जी ही पूजा योगी है हनवान जी के लावा कोई भी और पूजा योग है तो मेरा बेटा ही रेडिकल हो जाए के गाते नहीं मनते और HelpOS सानात्रम ईड क्यों है इसलिए लिब्राल है कि कभी हम यह नहीं कहते के वल संकर जी पूजा योग है जैन कभी यह नहीं कहते के वल भगवान महावीर के यह अरागनी होनी चाहिए बहुत कभी यह नहीं कहता के वल गुर्गन साहिब को ही पड़ो वैश्णो कभी यह नहीं कहते के वल विश्णु भगवान विश्णु की पूजा करो सैव कभी यह नहीं कहते कि भगवान संकर की पूजा करो शाक्त कभी यह नहीं कहते कि मा दुरगा की पूजा करो एक बार हाला कि पहले युद्ध हो चुका है नौवी सताब्दी में हो रेडिकलाइशन की जड़ यहां पे हैं आप इस बात को समझेए हम अपने ही घर में अगर यह सिखाना शुरू कर दे ऑनली हनमान जी शुट भी वर्शिप्ट हमारा बच्चा रेडिकल हो जाएगा हम लिबरल इसलिए हैं पिता जी संकर जी की पूजा करते हैं माता जी दुर भारत में प्राडियों में सद्भावना हो तो सबसे पहले भारत के मुगलिया स्कूल बंद करने पड़ेंगे मदर से बंद करने पड़ेंगे जहां सबसे ज्यादा नफरत सिखाई जाती है उसके मिला कुछ नहीं होगा आप योजनाएं बढ़ाके मकान देके मुद्रा लो लेकिन स्लेबस और करिकिलम कामन हो अब कुछ लोग कहेंगे कि बारत में तो लिखा हुआ है कि रिलिजिस किताब पढ़ाई नहीं सकते हां बिल्कु सही है समिदान कहता है रिलिजिस किताब नहीं पढ़ा सकते तो भगवत गीता राम चरित मानस रिलिजिस किताब नहीं है यह धार्मिक किताब है, धार्म और रिलिजन में इंतर समझेए, रिलिजन का मतलब जहां one book one god हो, और धार्म का मतलब ऐसा नहीं होता, रिलिजन में single way होता है, one way entry होती है, आ गए तो आ गए, निकलो गे तो गला काट दिया जाएगा, धार्म ऐसा नहीं कहता है, रिलिजन कहत हमारे रिलिजन कीजे हो, हम कहते हैं अधर्म का नास हो, रिलिजन कहता है, जो हमारे रिलिजन को ना माने उसका नास हो, हम कहते हैं प्राडियों में सद्भावना है, मजभ कहता है, जो हमारे मजभ वालों में सद्भावना हो, हम कहते हैं विश्व का कल्यार हो, मजभ कहता ह है हमारे मजभवालों का कल्यारों यह डिफरेंस है तो भगवत गीता विधायक जी रामायर रामचरित मानस इसमें कहीं नहीं लिखा हुआ हिंदू बन जाओं यह धार्मिक पुस्तक है और भारत का संविधान धार्मिक पुस्तक के उपर रोक नहीं लगाता है यह अलग बात है कि गड़बड़ी के कारण हमारे जजों ने धर्म को रिलिजन समझ लिया और जजों ने क्यों समझ लिया पिता जी उनके बैरिस्टर थे अंग्रेजों के जमाने में तो उन्हों ने पूरी अंग्रेजी की पढ़ाई पढ़ी पढ़ी दादा बैरिस्टर थे पिता जी बाद में जज हो गए वो खुद भी जज हो गए पढ़ाई उनकी पूरी कान्वेंट की है धर्म और रिलिजन के अंतर को दोनों समझाई नहीं जैसे पांचों गलिया बराबर नहीं होती ऐसे धर्म और रिलिजन बराबर नहीं होता है यह हम कहते ने सर्व सरव धर्म-शंभाव हो ही नहीं सकता जैसे पांचों गोलिया एक समान नहीं हो सकती दोनों आख एक समान नहीं होते एक ही माखे पेट से पैड़ा हुए झुड़वाब्त एक समान नहीं होते, ऐसे सारे मजहब एक समान नहीं होते, क्योंकि सारे मजहब वस्देव कुटुमकम नहीं सिखाते, सारे मजहब सर्व मंगल मंगले सीवे सरवाद साध्य के नहीं सिखाते, तो इसलिए जब नहीं सिखाते हैं उनकी सोच अलग है सोच अलग है एक नहीं हो सकते संभिधान के दारे में रहते हुए क्या किया जा सकता है भारत में आठवी तक समान सिख्छा लागू की जा सकती हो कैसे एक कानून है राइट तो एजूकेशन पता होगा आप लोगों को जो आठवी तक सब के लिए समान है और जब राइट तो एजूकेशन एक्ट बना था तो मदर्से भी उसमें सामिल थे 2012 में कांग्रेस ने अमेंडमेंड किया और मदर्सों को उससे बाहर निकाल दिया जमियत उल्मा हिंद परसनला बोर्ड के दबाओ